नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सिलसिला बाजारों का में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और सिलसिला बाजारों का मैं आज एक बार फिर से आपके लिए एक बार लेकर हाजिर हूं यहाँ पे कम्युनिटी बाजार का अपडेट। जानेंगे कि आज सुबह के कारोबारी सत्र में कम्युनिटी बाजार कैसा खुलता हुआ नजर आ रहा है, किस कम्युनिटी के अंदर कितनी मंदी तेजी बनती नजर आ रही है और उस पर रूपा मेहता की क्या राय है। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हमेशा की तरह यहीं पे नॉन agri कमोडिटीज में सोने और चांदी से। तो बीते सत्र में हमने सोने चांदी की कीमतों को एक नरमी के साथ ट्रेड होते हुए देखा था। दरअसल यू एस डॉलर में और यू एस ट्रेजरी यील्ड्स के अंदर जो तेजी बनती नजर आ रही है और जो फेड की तरफ से बयान निकल के सामने आए कि फेड आने वाले दिनों में या फिर कुछ ही समय में ऐसे निर्णय ले सकता है जिससे कि ब्याज दरों में इजाफा देखने को मिल सकता है, तो इसकी वजह से सोने चांदी की जो कीमतें हैं उनके अंदर एक डाउनफॉल बनता नजर आया था। हालांकि आज भी देख रहे हैं कि सोना अट्ठारह सौ डॉलर के नीचे कारोबार करता नजर आ रहा है, लेकिन पहले के मुकाबले हल्की सी बढ़त बनती नजर आई है निचले स्तरों में। सोने की बात करें तो इस वक्त इंटरनेशनल स्पॉट मार्केट के अंदर सोना सत्रह सौ इक्यानवे डॉलर पर आधे फीसदी की तेजी के साथ कारोबार करता नजर आ रहा है। बात करें सिल्वर की तो सिल्वर भी आधे फीसदी की तेजी के साथ तेईस दशमलव छह डॉलर पर कारोबार करती नजर आ रही है। देख रहे हैं कि सोना चांदी सोना एक बार फिर से अट्ठारह सौ डॉलर के नीचे ट्रेड करता नजर आ रहा है। लेकिन लंबी अवधि की बात करें तो लंबी अवधि में जानकार इसमें बुलिश आ, बुलिश में ही है कि लंबी अवधि में सोने चांदी की कीमतों में और अच्छी तेजी देखने को मिल पाएगी। भले ही अभी कुछ ट्रेडिंग सेशंस के लिए या शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए कह सकते हैं कि इसमें हल्की मंदी बनती नजर आ रही है, लेकिन लंबी अवधि में सोने चांदी बता रहे हैं। बात करें यहाँ से अगर कच्चे तेल की तो कच्चे तेल में oil डब्ल्यू टी I हमारा अठहत्तर डॉलर पर है और ब्रेंट crude oil बयासी डॉलर। तो मैं देख रहे हैं कि आज भी एक वही नरमी वाला रुझान देखने को मिल रहा है। हालांकि ब्रेंट crude oil बयासी डॉलर पर है और डब्ल्यू टी I अठहत्तर पर। आपको बता दें कि कच्चे तेल की कीमतों में हमने लगातार बेतहाशा बढ़ोतरी देखी है पहले के मुकाबले, और ओपेक ने उत्पादन बढ़ाने पर अभी तक कोई भी फैसला नहीं लिया है। हालांकि कई देशों से ओपेक और उसके सहयोगी देशों के ऊपर दबाव भी डाला गया है, पॉलिटिकल प्रेशर भी डाला गया है कि ओपेक कच्चे तेल का जो उत्पादन है, जो आउटपुट है, उसमें बढ़ोतरी करे, उसको बढ़ाए, जिससे कि कच्चे तेल की जो कीमतें लगातार बढ़ रही हैं, ज़्यादा डिमांड और कम सप्लाई रहने की वजह से उन पर काबू पाया जा सके। लेकिन ओपेक की तरफ से आउटपुट बढ़ाने को लेकर अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया गया है, जिसकी वजह से भारत हुआ, अमेरिका हुआ, जापान हुआ और अन्य कई देशों ने ये फैसला लिया है एकत्र होकर संगठन बनाकर कि वो अपने इमरजेंसी oil रिजर्व्स में से अब कच्चा तेल की जो इन्वेंट्रीज है उनको रिलीज़ करेंगे, यानी कि जो कच्चा तेल उन्होंने स्टॉक करके रखा हुआ था उनको अब रिलीज़ कर रहे हैं धीरे धीरे करके, जिसकी वजह से कच्चे तेल की जो मार्केट है उस पर एक दबाव बनता नज़र आ सकता है। हालांकि ओपेक की अब दो दिसंबर को बैठक भी होने वाली है, जिसमें देखने वाली बात यह होगी कि क्या ओपेक डिमांड और सप्लाई कच्चे तेल की जो देखने को मिल रही है हाल फिलहाल में, उसको लेकर उत्पादन बढ़ाने पर कोई फैसला लेता है या नहीं लेता है। बात करें यहाँ से अगर मेटल्स की, basemetals में देख रहे हैं कॉपर इस वक्त चार पॉइंट चार छह डॉलर पर कारोबार करती नजर आ रही है और एम सी एक्स जिंक देख रहे हैं कि दो सौ चौहत्तर पर है, एम सी एक्स निकल सोलह सौ तेरह पर और एम सी एक्स लेड एक सौ पिचासी पर। देख रहे हैं कि आज एम सी एक्स पर निकल की कीमतों में अच्छी तेजी बनती नजर आ रही है। बीते सत्र में हमने निकल को पंद्रह सौ के लेवल्स पर देखा था, अब देख रहे हैं कि सोलह सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। निकल के अंदर कल के मुकाबले आज एक अच्छी तेजी बनती नजर आ रही है। कॉपर में भी देख रहे हैं कि चार पॉइंट चार छह डॉलर का लेवल देखने को मिल रहा है। कॉपर में भी एक अच्छी तेजी बनती नजर आ रही है। दरअसल चाइना की तरफ से जो कि कॉपर का टॉप कंज्यूमर है, वहां पर कॉपर की खपत बढ़ती नजर आई है। दूसरा दूसरा ये है कि वहां पर जो प्रॉपर्टी सेक्टर है चाइना में उछाल देखता है, यानी चाइना में प्रॉपर्टी से रिलेटेड यानी कि कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जो गतिविधियां हैं उनमें तेजी देखने को मिली है, जिसकी वजह से कॉपर का जो यूज़ है वहाँ पे डिमांड है वो निकल के सामने आ रही है। और दूसरा, हमने कुछ दिन पहले कॉपर में यानी कि तांबे में इन्वेंट्रीज़ में एल एम ई पर इन्वेंट्रीज़ में कमी आते हुए देखी थी, जिसका असर basemetals की कीमतों पर पड़ता नजर आया था और उसका असर हमने कॉपर में तेजी की ओर देखा था। जिंक की बात करें तो जिंक में भी ठीक ठाक तेजी देखने को मिल रही है, क्योंकि ग्लोबली जिंक के सप्लाई कंसर्न्स बनते नजर आ रहे हैं और निकल की सप्लाई टाइट रह सकती है और चाइना की तरफ से डिमांड निकल के सामने आ रही है, जिसकी वजह से हमने निकल की कीमतों को आज सोलह सौ ऊपर सोलह सौ के ऊपर कारोबार करते देख। एल्यूमिनियम की बात करें तो अगर एल्यूमिनियम में भी तेजी है, क्योंकि सप्लाई का जो डिसरप्शन है यानी सप्लाई में सप्लाई जो है एल्यूमिनियम की वो थोड़ी बाधित हुई है, उनमें थोड़ा इंटरप्शन हुआ है, डिसरप्शन हुआ है, जिसकी वजह से एल्यूमिनियम की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल रुझान आज देख रहे हैं कि basemetals में तेजी वाला ही देखने को मिल रहा है। तो कच्चे तेल में अभी गिरावट बनती नज़र आ सकती है, बहुत बड़ी बड़ी पॉसिबिलिटीज़ हैं, तो कच्चे तेल में अभी थोड़ा रुक के चलना सही रहेगा। तो आज सोना, चांदी, कच्चा तेल और basemetals का बाजार कैसा देखने को मिल सकता है और क्या खरीदारी बिकवाली करके चलना सही रहेगा, आइए जान लेते हैं रूपा जी से। रूपा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Market Times TV पर।
जी शुक्रिया।
रूपा जी, देख रहे हैं आज भी सोना इंटरनेशनल स्पॉट मार्केट में अठारह सौ डॉलर के नीचे ट्रेड करता नजर आ रहा है। आपको क्या लगता है, जिस हिसाब से लगातार यू एस डॉलर और यू एस ट्रेजरी यील्ड्स में तेजी देखने को मिल रही है, तो क्या ये पूरा कारोबारी सप्ताह सोने चांदी के लिए मंदी वाला रहने वाला है?
देखिए, अभी जो gold जो है थोड़ा सा अपसाइड मोमेंटम कल के कारोबारी सत्र के मुकाबले में देखने को मिला है, आ, क्योंकि यू एस फेडरल रिजर्व की लेटेस्ट मीटिंग में ये सजेस्ट किया गया कि सेंट्रल बैंक जो है एसेट टेम्परिंग को बढ़ा सकते हैं मे बी, तो इसका एक इम्पैक्ट जो है वो देखने को मिला है, जिसकी वजह से सोना जो गिर रहा था वो वापस से थोड़ा सा स्टेबल होता हुआ दिखाई दिया है और अभी भी स्टिल अठारह सौ डॉलर के नीचे है। तो अभी देखिए रेंज बन सकती है इसकी सत्रह सौ अस्सी से लेकर अठारह सौ बीस के बीच में। तो फिलहाल थोड़ा सा शॉर्ट टर्म में अभी प्रेशर ही है मार्केट के अंदर।
हम्म
अभी मुझे लगता है कि उठापटक का दौर जो है इसके अंदर बना रह सकता है और ऊपरी स्तरों पर एक बार फिर से जो है बाजार लुढ़कते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो फिलहाल के लिए सोने और चांदी में खरीदारी की जा सकती है, जो भी नीचे करेक्शन आए उसमें खरीदारी करके आप चल सकते हैं। Long term strategy as usual buying की ही रखनी है, लेकिन शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा बाजार नीचे जा सकता है, जो कि नीचे में सपोर्ट ले सकता है सैंतालीस हजार से सैंतालीस हजार दो सौ के आसपास।
हम्म
लेकिन आज डोमेस्टिक मार्केट में अगर देखा जाए तो हरे निशान के साथ कारोबार कर रहा है और ऊपर में सैंतालीस हजार आठ सौ की रेंज बनती हुई दिखाई दे रही है।
हम्म
तो सैंतालीस हजार दो सौ नीचे में और ऊपर में सैंतालीस हजार आठ सौ, तो ये स्ट्रेटेजी अभी लेके चला जा सकता है। फर्स्ट हाफ में पचास से सौ से दो सौ रुपए की तेजी के लिए इसमें बाइंग में जाया जा सकता है और नीचे अगर गिरा तो सैंतालीस हजार दो सौ तक के स्तर भी देखने को मिल सकते हैं। सेम एज it is चांदी भी कल के कारोबारी सत्र के मुकाबले फिसल चुकी है, जो कल हमने एक्सपेक्ट भी कर रहे थे कि चौसठ हजार के नीचे लुढ़क सकती है, अब तिरसठ हजार आठ सौ के आसपास कारोबार कर रही है। तो नीचे में तिरसठ हजार दो सौ से बासठ आठ सौ का स्तर हो सकता है इसमें देखने को मिले और ऊपर में चौसठ हजार दो सौ का लेवल हो सकता है। तो अभी ऊपरी स्तरों पर बिकवाली मेरे हिसाब से आ सकती है, थोड़ा बहुत बाउंस बैक आने के बाद फर्स्ट हाफ के अंदर तो ऊपरी स्तरों पर वापस से मुनाफा वसूली बनती हुई दिखाई दे सकती है।
जी यही से रूपा जी, बात करें अगर कच्चे तेल की तो आपको क्या लग रहा है, जिस हिसाब से भारत समेत अन्य देश कच्चे तेल की इन्वेंट्रीज अपने इमरजेंसी स्टॉक्स में से रिलीज कर रहे हैं, तो क्या कच्चे तेल की मार्केट अब कहीं ना कहीं नीचे गिरती हुई नजर आ सकती है?
देखिए, कच्चा तेल ऑलरेडी काफी प्रेशर झेल चुका है और अठहत्तर डॉलर पर अभी फिलहाल कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है और जिस तरीके से सप्लाई रिलीज होने की बात आ रही है उसकी वजह से प्रेशर और गहराता हुआ दिखाई दे रहा है।
हम्म
तो अभी बाजार जो है डोमेस्टिक मार्केट में तो सीमित दायरा है, पांच अट्ठावन सौ से लेकर आपको उनसठ सौ उनसठ सौ बीस तक ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन अगर हम विदेशी बाजारों की बात करें तो अठहत्तर डॉलर के नीचे अगर अब लुढ़कता है तो मुझे लगता है कि अखिलेश छिहत्तर डॉलर से पचहत्तर डॉलर के स्तर आ सकते हैं और जो ब्रेंट है ब्रेंट भी नीचे में अस्सी डॉलर तक आ सकता है। तो मेरे हिसाब से भी करेक्शन बन सकती है, अभी सेलिंग में रहना चाहिए क्योंकि जब तक क्लैरिटी नहीं आती तब तक बाजार जो है इस तरीके से उठापटक कर सकता है। तो शॉर्ट टर्म स्ट्रेटेजी आप इंट्राडे प्रोस्पेक्टिव से भी आज सेल करके चल सकते हैं।
जी तो यानी कि इंट्राडे में कच्चे तेल में आज बिकवाली करके चल सकते हैं। कच्चे तेल की कीमतों में आज एक नरमी वाला रुझान देखने को मिल सकता है। कच्चे तेल की कीमतों पर ज़्यादा दबाव बनता नजर आ रहा है। इसी रूपा जी बात करें अगर बेस मेटल्स की, तो बेस मेटल्स में देख रहे हैं कि निकल काफ़ी शानदार कारोबार करता नजर आ रहा है। बीते सत्र में पंद्रह सौ के घरों में था, आज देख रहे हैं सोलह सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। आज भी देख रहे हैं बेस मेटल्स का बाजार आज तेजी के साथ खुला है। आपको क्या लगता है, क्या इंट्राडे में और भी तेजी देखने को मिल पाएगी?
देखिए बिल्कुल तेजी है बेस मेटल्स में और कल हमने आप बोला भी था कि बेस मेटल्स में ही खरीदारी कीजिए और देखिए आज बेस मेटल में स्पेशली निकल ने अच्छा परफॉर्म किया है, पंद्रह सौ अस्सी डॉलर के ऊपर सस्टेन और सोलह सौ के घरों में जाने की पूरी कोशिश में है और हो सकता है आज आपको सोलह सौ, सोलह सौ बीस तक ऊपर जाता हुआ निकल दिखाई दे।
हम्म
एक अच्छी रैली आई है। कॉपर ने भी अपन जो है काफी समय से जो एक रेंज में था उसको ब्रेक किया है और ऊपर में अब सात सौ अड़तालीस, सात सौ उनचास पर चलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो कॉपर आज सात सौ साठ तक हो सकता है कि अपसाइड पकड़ ले और इसी तरह से निकल भी सोलह सौ, सोलह सौ बीस तक ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। मुझे लगता है कि काफी पॉजिटिव है, अभी डिमांड फैक्टर भी अच्छा खासा पिकअप होता हुआ दिखाई दे रहा है और इस वजह से कीमतों को सपोर्ट मिल रहा है और जिंक भी ऊपर में दो सौ अठहत्तर से दो सौ अस्सी तक जा सकता है। तो मेरे हिसाब से ओवरऑल हमेशा ही मैंने यही बोला है कि बेस मेटल का ट्रेंड काफी पॉजिटिव है, आप इसको बाइंग में रखिए, जो भी डिप आती है आप उसके अंदर बाइंग करके चले। स्टिल मेरी ओर से यही स्ट्रेटेजी होगी कि इसके अंदर अभी भी निचले स्तरों पर खरीदारी करके ही चलना चाहिए और आज इंट्राडे में भी बाई किया जा सकता है।
जी ये सर रूपा जी बात करें अगर नेचुरल गैस की, तो नेचुरल गैस में आपको क्या लगता है, नेचुरल गैस में आज इंट्राडे में क्या लेवल्स रहेंगे?
नेचुरल गैस से आज इंट्राडे में मुझे लगता है तीन सौ अठहत्तर से लेकर तीन सौ बहत्तर तक नीचे लुढ़क सकता है। नेचुरल गैस में भी प्रेशर है, ऊपरी स्तरों पर बिकवाली करके चलना चाहिए।
जी, तो यानी कि नेचुरल गैस की कीमतों पर प्रेशर बना रह सकता है। रूपा जी की तरफ से नेचुरल गैस में ऊपरी स्तर से बिकवाली की सलाह रहेगी। रूपा जी, आज नॉन agri कमोडिटीज में आपकी तरफ से टॉपिक्स क्या रहेंगे जिनमें आज इंट्राडे में अच्छा मुनाफा कमा के चला जा सकता है?
देखिए मुझे लगता है कि आज इंट्राडे में बेस मेटल्स में ही खरीदारी करनी चाहिए, बेस मेटल्स के अंदर ही अच्छा मुनाफा देखने को मिल सकता है। निकल ऊपर में सोलह सौ बीस तक जा सकता है और कॉपर की बात करें तो सात सौ अट्ठावन से सात सौ बासठ तक की रेंज कॉपर भी दिखला सकता है। इन दोनों में बाय किया जा सकता है और वहीं crude में आज बिकवाली करके चला जा सकता है।
जी, तो ये तो बात करी थी हमने यहाँ पे नॉन agri कमोडिटीज की। तो फिलहाल सिलसिला बाजार का में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना रहेगा Market Times TV पर।